जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों 2 सितंबर से श्राद्ध पक्ष शुरू हो रहे हैं, Shradh paksh या Pitr paksh कहें। और ये जो श्राद्ध पक्ष होते हैं ये पितृ अमावस्या तक चलते हैं। लगभग 16 दिनों का, 15-16 दिनों का ये समय होता है, समय अवधि होती है कि इन दिनों में अपने पितरों के निमित्त श्राद्ध किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि श्राद्ध पक्ष में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो वीडियो को अंत तक देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों, ये जो श्राद्ध पक्ष होते हैं ये हमारे पितरों के निमित्त तर्पण करने के होते हैं। 16 दिनों तक मनुष्य अपने मृत पूर्वजों की संतुष्टि के लिए तर्पण करता है, पिंडदान करता है, अन्नदान करता है, वस्त्र दान करता है। यानी कई तरह के दान इन दिनों में किए जाते हैं ताकि ये जो हमारे पितृ हैं, हमारे पूर्वज हैं, वो प्रसन्न हो सकें और हमें आशीर्वाद प्रदान कर सकें। क्योंकि इन 15 दिनों में, इन 16 दिनों में हमारे पितृ पृथ्वी पर भ्रमण करते हैं। लेकिन कुछ लोगों को नहीं पता होता है कि इन दौरान, इस दौरान आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं। अनजाने में वो ऐसे काम कर जाते हैं जो इस दौरान करने निषेध होते हैं, यानी मनाही होती है। कुछ ऐसे काम होते हैं जो पितरों के नाम से ज़रूर किए जाने चाहिए। तो वो क्या काम है जो करने हैं, क्या काम है जो नहीं करने हैं। सबसे पहले हम जानेंगे क्या करना चाहिए इस श्राद्ध पक्ष के दौरान। तो देखिए, श्राद्ध पक्ष में पितरों के निमित्त करने के लिए 5 प्रकार के दान बताए गए हैं। ये जो दान है ये है गौ दान, अन्नदान, वस्त्र दान, औषधि दान और स्वर्ण दान। इन 5 प्रकार में से कोई भी एक प्रकार का दान पितरों के नाम से किसी ज़रूरतमंद को या ब्राह्मण को ज़रूर देना चाहिए, जैसा आपका सामर्थ्य है। गौ दान दे सकते हैं, अन्न का दान कर सकते हैं, वस्त्र का कर सकते हैं, औषधि का कर सकते हैं। यानी आपकी सामर्थ्य के अनुसार जो आपको सही लगता है वो अपने पितरों के निमित्त दान जरूर करें इन श्राद्ध में। पंचमी, अष्टमी, नवमी, चतुर्दशी और अमावस्या। पूर्णिमा को पितरों के नाम से गरीबों ज़रूरतमंदों को भोजन कराया जाता है। आपने देखा होगा जो पितृपक्ष श्राद्ध पक्ष चल रहे होते हैं तो बहुत जगह भंडारे लगे होते हैं। तो ये ज़रूरतमंदों को, गरीबों को भोजन करने का एक भंडारा लगाया जाता है, या आप खुद से बनाकर भी खिला सकते हैं जितने लोगों को चाहें। पितृपक्ष में नियमित रूप से भागवत महापुराण पाठ करना बहुत ही अच्छा माना जाता है। आप नियमित रूप से भागवत महापुराण कथा का घर में पाठ कर सकते हैं। स्वयं नहीं पढ़ सकते हैं तो आप कहीं सुन भी सकते हैं, कहीं से सुनने जा सकते हैं, लेकिन आप अगर करते हैं तो बहुत अच्छा है।
देखिए, पीपल के पेड़ में पितरों का वास माना जाता है, इसीलिए पितृपक्ष में पीपल के पेड़ में कच्चे दूध से जल और शक्कर मिलाकर अर्पित किया जाता है। ये भी पितरों के निमित्त हमारा एक तर्पण होता है। पीपल के पेड़ में प्रतिदिन शाम के समय आटे के पाँच दीपक जलाएँ और उस दीपक में सरसों का तेल होना चाहिए, यानी सरसों के तेल का दीपक आपको जलाना चाहिए। गाय को घी गुड़ रखकर ताजी रोटी खिलानी चाहिए। पितरों के नाम से किसी ब्राह्मण को भोजन कराएँ और उसको दान दक्षिणा दें, या जो भांजा होता है उसको आप भोजन कराकर दान दक्षिणा दे सकते हैं, या फिर आप गायों को हरी घास घास खिला सकते हैं। गाय को घी गुड़ रखकर ताजी रोटी आप खिला सकते हैं, जो पितरों के निमित्त ही तर्पण किया जाता है। इसके अलावा अगर पितृदोष आपके ऊपर है तो पितृदोष निवारण के लिए आपको महामृत्युंजय मंत्र से शिवजी का अभिषेक करना चाहिए। प्रतिदिन पितृ कवच का पाठ करना चाहिए पितृदोष से अगर आप शांति चाहते हैं, या आप पितृपक्ष में अपने पितरों के नाम से कोई छायादार फलदार वृक्ष आप रोपण कर सकते हैं, यानी लगा सकते हैं। इन चीज़ों को करने से आपके पितरों का आशीर्वाद आपको ज़रूर प्राप्त होता है। अब हम ये जानेंगे कि इन श्राद्ध पक्ष में क्या नहीं करना चाहिए। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो इन श्राद्ध पक्षों में अच्छी नहीं मानी जाती हैं, करनी निषेध मानी जाती हैं। तो देखिए, इन पितृपक्षों में आपको गाय, कुत्ते या कोई सहित ऐसे जो जीव हैं उनको मारना नहीं है, उनको भगाना नहीं है, क्योंकि इन पितृपक्षों में कुत्ते का, गाय का, कोए का बहुत अधिक महत्व होता है। कोए को जो है हमारे पितरों की ही संज्ञा दी गई है, हमारे पितरों का ही माना गया है और इसीलिए हम कोए को भोजन भी कराते हैं इन श्राद्ध पक्ष के दौरान। गाय को भी कराते हैं और कुत्ते को भी कराते हैं। पितृपक्ष के दौरान परिवार सहित किसी भी बुजुर्ग व्यक्ति का अपमान बिल्कुल ना करें, इस बात का ध्यान आप ज़रूर रखें। और इस दौरान आपको जो अपने ब्रह्मचर्य व्रत का पालन आपको इस दौरान करना चाहिए। परिवार में किसी भी तरह का कलह, किसी भी तरह की लड़ाई झगड़ों का परित्याग करना चाहिए। घर में जितना कलह होगा, लड़ाई झगड़े होंगे इन दिनों में, उतना ही अशांति आपके घर में होगी और जो आपके पितरों का आशीर्वाद है वो आपको प्राप्त नहीं हो पाएगा। इसीलिए परिवार की कलह को आपको बंद करना चाहिए, किसी से भी लड़ाई झगड़ा आपको नहीं करना चाहिए। झूठ बोलना, चोरी करना, कड़वे वचन कहना, किसी का अपमान करना, ये सभी चीज़ें आपके पितरों को नाराज़ करने वाली हैं।
इन सभी चीज़ों से आपके पितरों का आशीर्वाद आपको प्राप्त नहीं होता है। इसीलिए इन चीज़ों की तरफ आपको ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। देखिए, Pitr paksh के दौरान धर्मशास्त्रों का अपमान करना, निरादर करना, ये वर्जित माना जाता है। ऐसा करने से आपको उनका आशीर्वाद प्राप्त नहीं होता है। मांस मदिरा का सेवन भी नहीं किया जाता है इन दिनों में। इन पंद्रह सोलह दिनों के लिए आपको मांस और मदिरा दोनों का ही सेवन छोड़ना चाहिए। और श्राद्ध पक्ष के दौरान अगर ब्राह्मणों का अपमान किया जाता है तो इस अपमान को करने से सौ पीढ़ियों तक गरीबी भुगतनी पड़ती है। उनके जीवन में, उनके परिवार में कभी भी कलह समाप्त नहीं होती, वो कभी पनप नहीं पाते हैं। तो इन चीज़ों का इसीलिए आपको ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए श्राद्ध पक्ष के दौरान। और देखिए, किन चीज़ों की ज़रूरत इन दिनों में होती है। दूध, गंगा जल, शहद, कपड़ा, इन सभी चीज़ों का प्रयोग श्राद्ध करते समय आपको ज़रूर करना चाहिए। तुलसी को श्राद्ध में ग्राह माना गया है। तुलसी की गंध से पितृ प्रसन्न होकर गरुड़ पर आरूढ़ हो विष्णु लोक चले जाते हैं। तुलसी से पिंडार्चन करते हैं तो पितृ हमेशा खुश रहते हैं, तर्पण रहते हैं। श्राद्ध करने वाले में तीन गुण जरूर होने चाहिए। एक तो पवित्र वो होना चाहिए, पवित्रता ध्यान रखनी है। क्रोध उसमें नहीं होना चाहिए जब वो श्राद्ध करता है। और अचापल्य यानी जल्दबाजी में नहीं करना चाहिए। जब भी आप श्राद्ध करें तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। जल्दबाजी में श्राद्ध ना करें, आराम से करें। उस समय आपके अंदर क्रोध नहीं होना चाहिए और उस समय आप पवित्र होने चाहिए। श्राद्ध में देखिए, उस सफ़ेद पुष्प का प्रयोग किया जाता है। सफ़ेद में भी सुगंधित पुष्प होना चाहिए। आप मालती, जूही, चंपा, कमल, तुलसी, भृंगराज, ये बहुत प्रशंसनीय होते हैं। इन चीज़ों का आप पितरों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये ऐसी कुछ चीज़ें हैं जिनका आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारे चैनल पर इससे जुड़ी और भी बहुत सारी जानकारियाँ आपको मिलती रहेंगी। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।